पुरी के भौती थाना क्षेत्र के गांव मुहार से सोमवार मंगलवार की रात अचानक लापता हुए मासूम को पुलिस ने उसके मौसा के घर से बरामद कर लिया है। लापता बच्चे के पिता ने अपने भतीजे और साड़ू के साथ मिलकर बेटे के अपहरण की झूठी कहानी रची थी ताकि वो गांव के कुछ युवकों को बेटे के अपहरण के मामले में आरोपी बनवा सके। पुलिस ने षड्यंत्र रचने वाले तीनों आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। वहीं जालिम सिंह ने षड्यंत्र रचकर किए गए प्रदर्शन के दौरान भौती थाने में पदस्थ एसआई पृथ्वीलाल पर भी आरोप लगाया था कि उन्होंने एक ओर जहां उसके बेटे के अपहरण की एफआईआर नहीं लिखी तो वहीं दूसरी ओर उसे गालियां देते हुए चांटा मारा, जिसके बाद पुलिस ने इस मामले में कार्रवाई की।